हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं CID, focus on high. Sony Entertainment Television bar. How did the night happen? When I was asleep, it was a day. How did my hands feel? I can't hide my hands. I can't hide. I can't see my heart again? Na, I am not asleep. When you sleep, you sleep in your bed. I'm not asleep. Why? अज़ अज़ को खाल? आज़ को? आयम भी बिवाद बेरेगा लेटाग बूपाद काई! आज़ को खाल? आज़ को खाल? को खाल? को खाल? पुर्ण पुर्ण, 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 आट साल होंगे, मेरे सिंदात को इस हालोत में देखते हुए, और कि इतना इंदे जार करना होंगा, निर्मेट अट्की को वोगा किन्दे ही, डॉक्टर. देखी, सिधार्थ की हालत में पहले से काफी सुधार है, लेकिन यदोरे, रगता है उसके मन में किसी चीच का डर बैड़ गया है, और उस डर की वज़े से वो बे-काबू हो जाता है. पेरा बेटा कभी ठीक हो पाएगा या नहीं, डॉक्टर साहब? खुसला रखी है, वेडिगल साइंस ने बहुत तरक्की किया, मुझे पूरा यकिन है कि आपका बेटा बहुत चल्द ठीक हो जाए. अरे यार, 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 रवी, किती बख्वास पिक्चर दी, हाँ यार, नेरंज, उससे भी जादा बख्वास उसके गाने थे, यार, मुझे तो बस पॉपकॉन खागे, यह बहुत बज़ा आ गया, यार, विनाक्षी, सही का, तुमने दी पा ली, अच्छा, तुम ल करते हैं, कौन है, कौन है, कौन है, यहाँ, शायद मेरा वहम ही होगा, हाँ, फिर से भाही आवास, आवास शायद यहां से आ रही है, रवी, रवी तुम हो ना, रवी, तुम्हें पता है ना, मुझे ऐसा मज़ाख बिल्कुल पसंद नहीं, रवी, मुझे रहे, यह यहां कैसे आई, कहीं, मिर पास मता आणा, मिर पास मता आणा, मिर पास मता आणा, पर पास मता रहाँ आँ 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 लापरवाही की भी हद होती है सिधार्थ अपने कम्रे से बाहर गया कैसे? माप कीजेगा, सर मैं तो भूस सिधार्थ की दवाया लेने बाहर गय थी दर्वाजा खुला छोड़ के? नहीं सर, दर्वाजा लोग था दर्वाजा लोग था तो कि सिधार्थ अपने कम्रे से बाहर गया कैसे? माप कीजीगा, सर मापी से काम्रे ही चलेगा जाओ जल्दी, ठुल्दा उसे बुरा अस्पतार खान मारो, जल्दी जी सर मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि यह सब क्या हो रहा है आप लोग तो यही थे ना? जी हाँ, हम लोग तो यही थे तो फिर आप लोग ने सिधार्थ को अपने कम्रे से बाहर जाते हुए कैसे नहीं देगा? वही तो मैं भी सोच रहा हूँ सर ममा, सर्व, उसे धात मिल गया? मिल गया? कहा था? सर, वो कमपाउंड में था कमपाउंड में? जी, सर ममा सिंधार! बेटा! पापा! सिंधार, तोर जिलागिया था, कितनी विखर हो रही थी, आमें तो ठीक है ना? ममा, मैं तो टहल ने गया था टहल ने कया था? रहा लेकिन तुम अपने कबरें से बाहर गये, सर? मकडी मकडी? हा, मकडी च्रफ क्या मकडीने तुमें बाहर निकाला? मकडी, तो आप मेरी दोस्त बन गये लिखेसी बाती पक्रषा मकडी दोस्त इस वे सर लाश को किसी ने हाथ तो नहीं लगाया जी नहीं सिर्फ एक लेडी डॉक्टर ने नव्स को चेक किया था उसके अलावा लाश के साथ किसी ने शेड़ शाड नहीं यहां सर इस्क्यूज मी एवरीवड़ी एक मिनट जरब पीछे अटी आप लोग अटो पीछे अट कब क्या होजा डॉक्ट साब कुछ कह नहीं सकते हैं यह तो है अब जी इसके शरीर पर कोई चोट या जख्म का निशान तो दिखाई नहीं दे रहा है किसी किसम का कोई जय है ना जहर के कोई ट्रेसिज भी नहीं है अच्छा हां यह हो सकता है मुझे लगता इस लड़की की मौत हार्ट अटेक की वज़े से हुई होगी जब हम आये इस लड़की का हाथ यहां था ऐसे इसका मतलब इस लड़की को सीवियर हार्ट अटेक आया होगा उसके दिल में दर और में दिपाली हम इसके दोस्ते सर और हम एक साथ फिल्म देखने आये थे अच्छा फिर यह सब हुआ कैसे सर जब हम पिच्छे देखे बाहर आ रहे थे तो मिनाक्षी ने बोला उसे वाश्रूम जाना है वो अक्यले ही वाश्रूम चली गई थोड़ी धर बाद मिनाक्ष क्या भला चीख सुनाई दी हां हां सर शायद वो किसी चीज को देखकर बहुत डर गई होगी एक मिनाट अबजीद अबजीद यह हो सकता है हो सकता है इस लड़की ने कोई ऐसी चीज देख लियो जिससे बुरी तरह से डर गई हो डर की वज़े से हार्ट अटक आया होगा ह हां सर मैंने भी कहीं पढ़ा था कि एक बहुती दरावनी मूगी देखते हुए एक आदमी को दिल का दोरा हुआ और उसकी मौत होगी यहां पस्बल है लेकन यहां उसने ऐसा क्या दरावना देख लिया कि सीची टीवी कैमरा मैंने साफ मुझे इस कैमरे की फुटेज देखने है यहां देख सकते हैं सर में नक्षी की मौत से पहले का फुटेज दिखाना कॉरी दोर से सुटू करो जरा जी सर यह इदर उदर देख रही है किसी को टून रही है क्या सरलक तो ऐसा ही रहा है सरी तो फिर से रोग गई जरा दूसरा कैमरा दिखाना या तो किसी ने इसका नाम लेके पुकारा या फिर कुछ सुना है इसने किसी के कदमों की हाट हो गया रहा है क्या देखा इसने जरा दूसरा एंगल लगा अरे यह क्या इतनी बड़ी मकडी के परचाएं यह कैसे मुम्किन है सर इतनी बड़ी मकडी मॉल में और किसी की नजर उस पर नहीं पड़ी अरे लेकिन यह आपकी फोटेज में देख रहा है ना यह सामने है ना यह मिनाक्षी जीदर के रिए उसका फोटेज दिखाऊ तरह सर इक बात तो साफ हो गई कि इसी मकडी की परचाएं की वज़ा से मिनाक्षी को दिल का दौरा पड़ा लेकिन यह मकडी आई कहां से चलो देखते हैं सर हमारा पूरा मॉल सेसी टीवी की कवरेज में है सिर्फ इस छोटे से पैसेज के यहां का सेसी टीवी कैमरा खराब है कमाल है जहां पे फून हुआ है उसके आसपास का कैमरा खराब है मिनाक्षी यहां से आई इस कोरिडोर में और यहां पे उसने मकडी देखी उसको हार्ट अटेक हुआ और शायद वो मकडी इधर से रिंगती हुए चली गई जहां का कैमरा खराब है सब्सक्राइब के मिनाक्षी की लाज को अपने साथ फोरें से क्लाब ले गए ठीक है यह मकडी गई तो गई कहां जरा आसपास चेक करो देखो कुछ मिलता है क्या सर वहां से यह पत्ता मिला पत्ता काँ पे है वहां से सर्याइब एस जगे प्रहिं तो यह तो आसपास कोई प्रहुत अप्र कोई गमला अगरे तो अन्हें यह पत्ता आया का सिर चायदू मकडी लेकर आई योगी शर्य कितनी बड़ी मकडी अचानक इस मॉल्सिंध कहां च इसे सिर्फ मिनाक्षी ने देगा इस मकड़ी का राज शायद इस पत्य में ही है इस पत्य को भी सारुंके साब के बाद बेज दो सर और मिनाक्षी के दोस्तों को बुलाओ जारा सर देया देया क्या आल है वाई कैसे हो ने ने मैं ठीक हूँ यार मैं मैं एक्चली मॉल में हूँ अरे शॉपिंग वापिंग नहीं करता हूँ यार क्यां पेक मुर्डर हो गया बड़ा अजीवो करीब मुर्डर है ने नहीं अरे यार इतने दिनों के बाद तुम चुट्टी पे गयो तुम एंजॉय करो हम लोग देख लेंगे नहीं चिंता करने के जुरूत नहीं है सब लोग चीक थाज़ी तुम लोगों ने बताया कि तुमने मिनाक्षी की चीक सुनी ती हां सर तो चीक में उसने कुछ कहा था है दिल का दोरा शायद मिनाक्षी ने एक बहुत बड़ी मकडी को देख लिया और उससे डर के उसे हाट अटाइक आगया लेकिन आप लोग मकडी का नाम सुनके इतने परिशान क्यों हो रहे हैं कुछ नहीं सर ऐसी तो कोई बात नहीं है वो मॉल में मकडी कैसा सकती है सर हम आप लोग की जानकारी के लिए इतना बतादू के दुनिया के किसी भी कोने में शेफिट बड़ी मकडी नहीं होती है पर सर हमने खुद उस मकडी की परचाई देखी थी सीसी टीवी फूटेज में तो आई आप लोग मेरी रिसर्च भी देख लिजी है यह देखो मेरे रिस किसी की मकडिया होती है जो कि अंतार्टिका को छोड़कर सभी महादवी पूपी मिलती है तो इसमें सबसे बड़ी मकडी का साइज 11 इंच है इग्जैक्टी सबसे बड़ी मकडी 11 इंच तो बहुस छे पिट की मकडी तो होई नहीं सकती है अरे लेकिन डॉट सब आपके रि मठी आए ही नहीं अрь महाँ परे मकडी जाए नहीं हो यह पुरानी एक बात तो पक्की है इन चारों दोस्तों का उस मकडी के साथ कोई नकोई संबन्ध है कोई नकोई संबन्ध है इसलिए तो जैसे मकडी का नाम सुना उनके चेरे का रंग उड़ गया और मिनाक्षी के ब मौत होगी हार्ट अटक्स है, शायद मिनाक्षी भी अपने दोस्तों के तरह कुछ ऐसा जानती थी मकडी के बारे में, जो बहुत भयानक था तरह मौल से वो पत्ता भी तो मिला था ना? हाँ, तारिका ने उस पत्ते के बारे में कुछ पत्ता लगाया है एक मिनिट, साथ, यह पत्ता हॉलिवेल नाम के पौधेका है, जो सिर्फ जंकल में ही पाया जाता है, शेहरों में नहीं मिलता मौल से तीन किलो मेंटर दूर वो बींद गुंज का जंगल है, शायद यह पत्ता वहीं का हूँ सचिन, काम करो, फ्रेडियो और पंकत दुनों को बींद गुंज की जंगल में लेकर जाओ, और इच्छे फुट वाली मकड़ी के बारे में पता लगाओ, शेह, और अपने साथ कुछ उफिसर्स को भी लेकर जाओ श्रिया, मीनक्षी की घरवालों को फोन करो, और उनसे कहो कि हम लोग उनसे मिलने आ रहे हैं यह नहीं हो सकता, भगवान इंदा निर्दै नहीं हो सकता, मेरे फूल से बच्ची को बसद नहीं चीट सकता आपको सम्भालों सुनीता, मानक्किया, हमें सिंद्गी ने पहुत ही गैरा सक्मितिया है, परवी सच्कातों सामना करना ही पड़ेगा जीहाँ, जीहाँ, जीमे, प्रवच्ची को प्रद्धिमिन सियाइटीस, सियाइटीस? जा मंदरासत्ते, आए, थाए, थाए, सौरी, पता है हमें, यह सही वक्त नहीं है, आप लोगों से मिलने का, मकर क्या करें, मजबूर हैं हम लोग, अच्छा, क्या आप बता सकते हैं, आपकी बीटी मेरा मतलब है मीनाक्षी को कोई दिल का प्रवबलें ता हाड़? पर बता नहीं, अच्छा, कोई दिल के विमारे नहीं ते पर पता नहीं, तो फिर? पता नहीं, क्या होगा? देखिये, हमें लगता है कि मीनाक्षी जब उस शौपिंग मॉल में रही तो उसने वहां पर एक बड़ी सी मकडी देखी, और बस उस मकडी को देख थी, जौग गई और शायद उसी वक्त उसका हारट का प्रवबलेम हो गया, उतलब ए दिल के धढकन, मीनाक्षी मकडी को मेनाक्षी को तो मकडियों में बहुत दिलचस्पी थी, मकडियों में दिलचस्पी? जी हाँ, मेनाक्षी जी विग्यान के स्टुडेंट थी और उसका लगाव तो यहां तक था कि उससे टेरेंट्यूला मकडी के उपार एक खास प्रजेट्ट तयार किया था, अच्छा, अच्छाना क्या हुआ उसे? वो मकडियोंसे बहुत नफ्रत करने लगी. नफ्रत करने लगी थी? क्यो? उससे जित्नी बी, उनकी फोटोग्राफिका ठीकी थी, उससे फाड़ने लगी, उससे जिलाकर राप करने लगी. यहाँ तक कि, अगर उसको अपने विग्यां की केतात में, कोई मकडियोंसे फोटो भी दिख जाता, तो वो उससे पनले कोई फाड़ के भेंग देती थी. स्ट्रेंज, पर क्यो? मतलब, ऐसे क्या वज्य थी जो, उससे मकडियोंसे इतनी नफरत होने लगी? पता दे, बहुत पारु से पूझने के कोशिशे सके, पूझने कभी पता है यह नहीं. शायद, दिपाली को मानुमों. दिपाली? सब के सब जंगल में फैल जाओ, जंगल के चपपचपचपचान मारो. यह हॉलिवेल नाम का पत्ता मिलना चाहिए. देख लो, पत्ते को ध्यान से, ताकि कोई गलती नहीं हो. ऐ पंकच, तुम्हें इस मकडी से डर तो नहीं लग रहा है न? सर, मुझे किसी चीज से डर नहीं लगता. आपको तो डर नहीं लग रहा है. तुम फ्रेडी से बातते रहे हो, फ्रेडी से. फ्रेडी भी किसी से नहीं डरता. पता है? एक बार बड़ा सा हाती मेरी तरफ तोड़ते हुए आ रहा था. मुझ पर हमला करने के लिए. एक हाती आपकी तरफ दोड़ के आ रहा था हमला करने के लिए? फिर आपने क्या क्या सर, भागे की नहीं? बिल्कल नहीं. मैंने उसे दिखा दिया कि फ्रेडी का जिगर शेर के जैसा है. मैं वही पे टटके खड़ा हो गया. और उसकी आखों में आखे डालते हुए उसे घुरता रहा. फिर क्या वह सर? पर हो ना गया था? हाती पलड गया और दूम दबाके बाग गया. हाती दूम दबाके बाग गया. और नहीं तो क्या? वह समझ गया था कि उसकी भलाई उसी में है कि वह फ्रेडी से पंगान आले. सर, ऐसी एक वीरताई कार्णी मेरे पास भी है. सुनाओ? सुनाओ, सुनाओ. सर, मैंने बश्पन से प्राक्टिस की हुई अपनी माशलाथ की ट्रिक उसे दिखाई. वह! तूम दबाके भग्या सर एरिया में कमी दिखाई नहीं. वेरी गुट पंकाज. सारे ओफिसर हमारे जैसे शूर होने चाहिए. अनल्य हम हाथी कुट्टों से नहीं डरतेРЕoshop, तो मकडी क्या चीज़ें? कि मचली… मचली…. सोटी से मकडी से शाँ così? और शाहर, च्छुमाप! जाहरा, फिरेकले से अप्री मुझें, उख्ल formulationah. फ kanaって! बüyतके बेंगम में, में近हिए Majesty! फोरी वे relational क्पत्ता है. स cultivate, इतनी सेरी मुझे alpower? जेकले लगताया फेडिया,ef ready? यह earlier कुछ गाड़ा कहा betting daha? सार, लगता है, मकडियों के लिए खाना है यहाँ पूरी के पूरी मंदली जमाएं इस गट्थे में उलाश गड़ी गेती, लाश आईए से, आईए शुष्मा, यह लोग सी आइडी से सी आइडी से? यहाँ, सी आइडी से दिपाली हमें मिनाक्षी के घर से बता चला है कि मिनाक्षी को अचानक मकडियों से नफरत होने लगे थी क्यों? मकडियों से? यहाँ मकडियों से तुम तो मिनाक्षी की पुरानी दोस्ती ना? तो शाहिद तुम्हें पताओ के मकड़ियों से नफरत करने की क्या वज़ा थी वज़ा देखो दिपाली हमसे कुछ मच्छेपाओ वी इंद गुंच के जंगल में हमें एक गढ़ा मिला है और उस गढ़े में किसी की लाश काड़ी हुई थी लेकिन अब उस लाश की जगां प देखो हम जानते हैं कि तुम एक भुट ही मुश्किल तौर से गुजर रही हो तुम्हारी सबसे पुरानी दोस्त की मौत हो गए और तुम्हारे अतीत के पन्ने अपने आप ही खुलते जा रहे हैं लेकिन हम तुम्हारी मदद करना चाहते हैं देखो तुम हमें C.I.D. आफ आज से चार साल पहले हम सब दोस्तों से एक भूल हुए थी कैसे भूल? कैसे बताओ? बोलो दिपली, देखो अगर तुम नहीं बताओगी तो इनाक्षी का खोनी आजाद खुमता रहेगा, प्लीज बोलो चार साल पहले हम सब दोस्त पंचिगनी के थे पिक्निक के लिए, हमारे बीच एक ऐसा दोस्त भी था जिसे मकडियों से बहुत डर लगता था, उसका सिधार्ट नाम था यह सैंड्विश काने के बाद सिधार्ट कभी भी मकडियों से नहीं तरहेगा, क्योंकि मकडिया कुतों के शरीम होंगी काईस, ऐसा बत करो, किसे से भी ऐसा मजाग महीं करना चाहिए ओ, सच्चाई की पुजारन, यहां पिक्निक में नाने आया है, और इतना मसाग तो चलता है ना सिधार्ट, तुरे सैंड्विश रैडियों गया, आजा आया, ममा मैं बाद में कॉल करता हूं आजा आजा, ला भाई, किदर है थैंक्यू गाइस, जिल्दी खा कैसे लगा? खाने तुझे, अच्छा है ना? यारत मैं! तेरे डर भगाने की दवा, मगड़ी तुम लोगों ने अपने ही दोस्ते खाने में मगड़ी याल दी? यही संसकार दिया हैं हमने तुम्हें, दिपाली माफ करना पापा, लेकिन हम लोगों को अपने किये पे बहुत पस्तावा है तो तुम्हें क्या लगता दिपाली, कि मिनाक्षी की मौत में सिधार्द का हात है? तरहसल सर, जब सिधार्द को पता चला कि हमने उसके खाने में मकड़ी डाली थी, तो वो और घबरा गया शहर में रहता था, अब कहा रहता है, नहीं पता, उसके मान से किस्तिती इतने खराब हो गए थी, कि उसे हॉस्पिटल में भर्दी करा दिया गया था सर, लगता है यह सारा खेल है, सिधार्द खेल रहा है, वो यह केक करके अपने दोसन से बद्ला ले रहा है, मकड़ी बनके, वो सकता है अच्छा वो जंगल में जो जूता मिला था, वो किसका है? सर, जंगल में दफनाई हुई, किसी लाश के बारे में मुझे कुछ नहीं मालूँ ठीक है, अगर आपकी जरूद दोबाड़ा पड़ती है, तो हम आपसे मिलेंगे, थैंक्यू सर, मुझे लगता है, दिपाली ने हमें पूरा सच पताया नहीं वो जरूर उस लाश के बारे में कुछ न कुछ जानती है अश्रिय, बले ये दिपाली हमें पूरा सच ना बताए, लेकिन हम सच तक पहुँची जाएंगे लाल ये पता करो कि ये सिद्धार्थ इस वत है का हलो नीरंथ, बहुत बड़ी गरपर हो गई है क्या हुआ? तुम लोगों के जाने के बाद यहां CID आई थी CID? हाँ तुमने कुछ बताया तो नहीं उनको? नहीं, लेकिन CID बीन कुछ के जंगर तक पहुच गई है क्या? हाँ, उन्हे वाँ लाश तो नहीं मिली, लेकिन एक जूता मिला लाश नहीं मिली, तो लाश गई है कहा? यह नहीं बताया उन्होंने, लेकिन लाश के जग अपे मकड़ियां थी मकड़िया? हाँ यह मकड़ियां हमें नहीं चोड़ेंगी मैं यहाँ चुप जाता हूँ, मकड़ि मुझे यहाँ नहीं डूड़ती मम्मी, वो लाश गई सकती है, मुझे नहीं गई सकती को-को-को-को, यार, यह जरूम्मकड़ियोगी नीरा, प्रॉष्णे, मम्मी, मुझे लगा कि कोई चोर घुषाया तेरी, तब्रीतों खीएगे ना? मैं टियेको, मम्मी, आपजाओ जाओ, मैं आता है, 5-2-1 तुन, मैंने, मैं 5-5-2, मैं आता है मैं मीनाक्षी नहीं। सुरा तुमने तुम जैसै Bean Bangam refere कुछछ़ियोगी बिगार सकती सुरा तुमने ! सुरा! यह नहीं हो सकता? यह नहीं हो सकता मेरे साथ? रुख्षाए. रुख्षाओ वऑई फिर! मेरे पास बताना मैं घह appliance. रुख्षाओ वभई! रुख्षाओ वभई! बचालो! बचालो! मुझे इस मकडिसे पचालो! यह मगड़ी मुझे मुझे भाड़ा देगी, माम. मैं अपने बेटे को इस हालत में नहीं देख सकती. सुबह तक तो सब ठीक था. अच्छानक यह सब कैसे हो गया? माम, माम, प्लीज समभा लिए अपने आपको. जानकीजी, जानकीजी, जरा शानत हो जाएए. दीके मैं समझ सकता हूँ आप पर क्या गुजरती है, निरंद की यहालत देख कर. पहले मिनाक्षी और अब निरंद. सचीन, इन सब का जरूर उस मकड़ी वाली मजाग के साथ संबन्द है, जो इन चार लोगों ने सिद्धार्थ के साथ किया था. हिलना गाında. नहीं नहीं मैंको सिद्धार्थ से में यहागों की आप उसे के मनें होंगी. देखें वरसी इसकी दिविट ही डिउजिए. सवाल जवाब के ऑंसी आप लोग और परशान करेंगे. एमना की का फून है जिसे सिद्धार्थ हाँ साल सी जानता था. और विखन लड़के की जान जाते जाते रहे गई, जो सिधाट का दौस्ता आठ आट साल पने नहीं है दिगी तो सिधात को मेरे के बाद ही पता चल जाएगा मैंप प्लील, हमने मिलने दीचिए जबकि एसी कोई मकड़ी नहीं होती आपका बेटा मकड़ी के भेश में यह गुना कर रहा है क्या भगवास कर रहा है आप मेरा बेटा मकड़ी बनकर खोन कर रहा है देखिए आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूँ मेरा बेटा हमेशा इन कमरों की चार दिवारों में कैद रहता है अगर आपका बेटा इन चार दिवारियों में कैद रहता है, तो इस वक्त आपका बेटा कहाँ पे है, हाँ? देखा, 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 यही है मेरा बेटा, अरे, यह तो वोश रों गया था ममा, पापा, यह लोग कौन है? सिद्धार, हम तुम्हारे नए दोस्त हैं दोस्त, हमसे दोस्ती करोगे? जी. यहाँ इसालष, तुम्हारे हाथों उपर यह बेरों नatu, मिट्टी कहाासे आई? है? अरे, यह मिट्टी कहांसे लगगई? बताना, ममा, पाब बताना, यह मिट्टी कहांसे लगए? मिट्टी कहा से आई? देखिए, मैं आपके बिखाना चोड़ता हूँ, इसे आकेला छोड़ दीजी, यह आपके सवालों का जवाब देने की स्थिति में इस समय नहीं है निकिल, तरह बातर में जाके चेक करो, देखो यह मिल्टी कहां से आई इसके पैरोपर शितहर, बीटेक बात कहोड़ के बताओ की, निरन, रवी, दिपाली, मीनार्षी, यह चार लोंगी यादेतो, अगे तुम्हारे दोस्ते थे, ना, स्कूलसे? यह कोई दोस्ते है, मेरे, आपलोग посмотрим, यह दोस्ते है, मेरे, आपलोग मे दोस्ते है, मेरे सर्थ, यहां? सर वाथरूमे ऐसे कोई चीज नहीं है जिस इसके पैरों में मिट्टी लग सके इसका तो एकी मतलब होसकता है यह आपका यह बेटा कही बाहर गया था वह फर रजह किसा था? यहाँ बेटा बाहर नहीं जा सता निकेल, इसके पेरों से मिट्टी उठाओ और फोरें से क्लाब बेज दो तो यह है वो चत, जहां से उगीरा था? यह सर, और सर लगता है इस दिवार पर इस दिवार पर नेरंद को वो मकडी वाली परचाही दिखे होगी हाँ निकेल, मगर मकडी की परचाही तभी दिखेगी जब मकडी किसी लाइट के सामने हो है ना? वेता यह है वो लाइट जिसके सामने मकडी थी चत को अच्छी तरह से ढूंते हैं अच्छी तरह से डुन्ट, देखो, उस मकडी ने हमाद ले कोई सुराथ छोड़ा है क्या? सर्फ, यह देखिए, मिट्टी के निशान, शायद यहाँ कोई खड़ा हुआ था? यह तो पैरों की निशान लगते हैं, मिट्टी के, जरूर यहाँ पर कोई खड़ा था? यह तो, पूल्टी, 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 तो पूल्टी. गीजिए, जैसरायों रुष्पर प्रक्रिक्षिण विल्लगा वुँवा. निकेल, निकारों देरो, संबाले. जरु, खालका डुट्ट्ट्टुकुणा जैसेलेंलेकर रहाया, जरु. कowment के लिए लो यह खाल का टुकड़ा किसी इंसान की खाल का टुकड़ा है इंसान की खाल का टुकड़ा है, उसका मतलब है जरूर यहाँ पर जो भी कोई खड़ा था, उस्थ उस केल की वज़ेसे करण जॉब्जा ग экспर क्रण गई, और उसकी खाल उस केल पर अटक गई सर वो देखे पीचे गमला भी टूटा हुआ है गमला भी टूटा हुआ है जो जरूर यहां से चलाग लगाई होगी उस भागने के लिए सीधा गिर गया उस गमले पर गमला भी टूट गया वगर सर क्या सिर्फ एक खाल के टुकड़े के जरीये हम कोनी तक पहुंच सकते हैं हाँ निखेल बिल्कुल पहुंच सकते हैं क्यों नहीं पहुंच सकते हैं अब देखना यह खाल का टुकड़ा ही हमें बताएगा कि है कौनसी यह मक्री इंसान के खाल वाली इंसान के खाल वाली मक्री सारूंके, उस खाल के टुकडे का डिय ने रिपोर्ट आया? हाँ वोस ये खाल किसी पच्चीज साल के लड़के की ऐसा लड़का जो दिन में बारा से चौदा गंटे गर के बाहर ही रहता है बारा से चौदा गंटे गर से बाहर? मतलब हम जैसे कहीं काम करता होगा हा लेकिन उस लड़के का काम करने का तरीका थोड़ा अलग है उसकी खाल काफी रूखी और सक्त हो गई और धूप की वज़े से जुलस गई है खाल काफी रूखी और सुखी और धूप की वज़े से जुलस गई है लड़का बड़ा पुरुपतीला और देज लगता है आसानी से चट पे चट पे चड़ गया हूँ बिलकुल बस मुझे सर रास सिदार्थ तो अपना ज्यादा समय होस्पिटल में बिताता है उस्टिल से आदे गंटे के लिए कमरे से बार जाता होगा मतलब यह को यह और है यह संगे सिदार्थ के पेरों पर यह पार पर जो मिटी मिली थी वह दु पर के बारकी मिटी है न 되지 यह मिटी ऑर गिया इससे धार्थ नहीं है, तो फ़्हुर और कोल उसकता, isn't he? ऐसा छोटूरिया में उस लड़के के खाल में से हमें फाइबर, नार्ययल के पेडका फाइबरो है फिर तो सर एसा लगता है वो लड़का नार्यल के पेड़ो पेड़ के चड़ता होगा, तो जल्दी से जल्दी सरवी और दिपाली को प्योरो में बुलाना पड़ेगा इससे पहले कि कोई मकडी उनका शिकार करे सर आप लोग बेवजा हम पे शक करें अगर हमें पता होता इसके पीछे किस का हाथ है तो हम आपको पहले ही बता देते जरूर कोई न कोई तो राज है जो तुम अभी भी हमसे चुपा रहे हो पता नहीं सर ऐसा दो कोई राज नहीं है देखो दिपाली से जूट बोले का कोई फायदा नहीं अगर तुमने पहले साच बता दिया होता तो आज निरंथ हॉस्पिल में नहीं होता आप भी वाक्त है स तुम चाहते हो कि मुझलम तुमें नकसान न पहुचाते है तो हमें सस्च तु मताओ सर हमने आप को पहली सकतुत सच सच बता दिया था तूट तुमने यह नहीं बताय क्यों लाश किसकी थी heli वो लाश, किसकी थी वो लाश, बताओ जल्ली, किसकी थी, नहीं रभी, मुझे बताने दो, मैं ये राज और अपने तक नहीं रख सकती, लेकिन ये लोग हमें दोशी समतेंगे, लेकिन दोशी है कौन नहीं, इसका पैसला हम करें, लेकिन अगर तुम चाहते हो, तो मकडी वा अगरी हम ने उसके खाने में मकडी डाली है, तो वो गुस्ते से आगबूला हो उठाए, मकडी ज़िए! क्या होगि इसे? अरे, हम तो सिर्फ मजाग कर रहे थे! टेरेस घटिया मजाग से देखा, क्या हो गया? तो जादा मधबन हा? वे जब में मजद करना तू भी तो हजना था, है? और इस तरह अंजाने में पुनित की मौत हो गई तुम्हार इस गंदे मजद की वज़े से पुनित और मिनाकशी दोनों की जाने चली गई और सितार बीचारी की जिंदगी चार दिवारों में बंद हो बई हमेशा के लिए है हमें माफ कर दीजे सर और तुम्हारी कर्टूथ सब के सामने ना जाये इसलिए पुनित की लाश को तुमने जंगल में दफना दिया नहीं सर, हमने रही निरंत ने उसरे बोला था पुनित की लाश को दफनाना पड़ेगा नहीं तो हम सब फज जाएंगे और अमने यह सब किसी को नहीं बताया कोगी हम दर गए थे उनीत के घरवालों ने उसे ढूंडने की कोशिश नहीं की उनीत अना था अनाधाशन ने मिसिंग रिपोर्ट लिखवाई थी लेकिन छे महने तक पुलिस को कोई सुराग नहीं मिला और उनने केस बंद करा दिया उन छे मैनों में हमारी रातों की नेंदी गायाब हो गई थी सरो सकता है यह सब पुनीत कोई दोस्त कर रहा हूं पुसकता है वो उसकी मौत का बद्ला ले रहा लेकिन सर पुनीत का हमारे अलावा और कोई दोस्त नहीं था ना कोई दोस्त ना कोई परिवार तो बेल है कौन यह मकड़ी वाला इंसान जो पुनीत की मौत की सजा इन चार दोस्तों को देना चाहता है क्या रिष्टा है इसका पुनीत के साथ बहुत बड़ी गड़़ए, सचेन, बहुत बड़ी गड़़़ए आप अंकची नारियल वाला आतने मिल गया? एक्सलेंट यह रावो नारियल थोड़ने वाला अनिल नामेज कर सेखिए क्या चाहिए साफ सी आएडी सी आएडी? हाँ, सी आएडी यह क्या हुआ तुमारे? हाथ में और बैर में चोट के से आगई तू? साफ, मेरा काम ही है पेड से नारियल तोड़ते वक में गिर गया था पेड से गिर गया था या इसी चट से? साफ, चट से कैसे कि गुआ? नारियल तो पेड़ पे लगते है ना? ज्यादा होशारी दिखाओगे ना उसी दिन नारियल की तरफ पेड़ पे लगता दूँगा समझे? पताओ अशोक नगर में पुमार साफ के घर के चट पे क्या कर रहे थे तुम? क्या करने कहे थे? देखो वहाँ उस चट पे इसे एक आत्मी गिरा है और इस वक तो हॉस्पिटल में है अगर उ मर जाता ना तभी तुम आज़ी पर लटक जाते है समझे? यंत्र ने मुझे एक यंत्र भी दिया था और उसने कहा था कि इस यंत्र को तिवार के तरफ करके रखना सका मूँ और इसमें जो बटन है उसे दबाना लगता ये प्रोजेक्टर के बारे में बात करना है प्रोजेक्टर ही है पिर बताओ क्या हुआ? साप, मैंने उसका बटन दबाया तो उसमें से एक बड़ी सी मकडी की परच्छाई निकली और उसे देखकर तो मैं भी टर गया था एक बिट के लिए उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद साप, वो नड़का वो परच्छाई देकर गभरा गया और इंशे गिर गया शर्मानी चाहिए तो, तुमारे इस मजाक के चकर में तो आदमी के गरजान चले जाती तो मुझे माप कर दिजे साप, ये काम करने के लिए मुझे पांच जार उपर दे गहेते हैं मैंने सोचा मजाक है इसलिए मैंने हा कर दी थी किस ने दिये ते तुमें पैसे? किसने दिये थे पैसे? साव वो, फो शीटी होस्पिटल उस ने बाद में पैसे ले चलो इसे, जल अई साब, उस तरफ इस तरफ? हाँ साब दटाए ही हमें, सिदार्द के कमरे के रफ लेके जा रहा है वह सर लगता तो ऐसा ही है साब, यह वो कमरे है यह तु सिदार्द का कमरे है हाँ साब, इस ही कमरे में थाओ जिसने मुझे पैसे दियते हैं काम करने के लिए चलो इस सिदार्द के सब कुछ करवा रहा है निकिल, देखो जारबा तुम चेक करो साब सर, लगता इस सिदार्द को पता जल गया था कि अब लोग उसका पीछा करते हुए आएंगे इसलिए हमारे आने से पहले वो यहां से नो तो ग्यारा हो गया हुए सर, वाश्रूम ठीक्टा आगे सलगता इस सिदार्द बिमार था ही नहीं वो सर्फ बिमारोने का नाटक करा था आट साल तक बिपारी का नाटक कोई आटमी बदला लेने के लिए अपनी जिंदगी के आट साल कैसे दावप लगा सकता है सर्फिन ये बदले क्या इंसान को अंधा कर देती है बूल जाता है इंसान इसाही क्या है गलब क्या है अच्छा क्या है बूरा क्या है अब तो इसे ठूनना पड़ेगा इस सिद्धार्त को सिद्धार्त को सिद्धार्त जी सिद्धार्त ये सिद्धार्त कहा है अपने कम्रे में नहीं है क्या ये ने कम्रे में नहीं पर सर आदे गंटे पहले तो अपने कम्रे में ही था अभी कहां गया Filipali और Ravi से पतला लेने तो अरे, Ravi तुम यहां क्या कर रह रहे हो ? मुझे किसी ने फोन करके बलाया है। मुझे भी तुम कुई नजर ही नहीं और रहा? हाहा, कहिए, उस खोनी का काम तो नहीं दिए लगता है, हम पो यहां नहीं आना चीए था चलो यहां से चलते हैं, चलो, चलो. इसके अवाज है? कई वो मक्री तो नहीं? तुम सही बोल दियो, चलो, चलो. बागो, बागो. यह आवाज तो हमारे पास ही आ रही है, बागो चल देहीं. चलो. अरे, तो जल्दी ही उत्वर देवाली. बागो, बागो. यह तंकाव काजी आ गया? यह रहता है, इसको में मक्री नहीं भाना था. यह मक्री उमें नहीं छोड़ेगे. उन्हें इसकी बॉल का बत्ला लेगे रहेगे. अब क्या करें? यह रहेगे? सर्व, आप लोग, अच्छो हुआ आप लोग आगे. वो मक्री हमें मार डालेगी, सर्व. जबरामत, यह कोई मक्री नहीं. मक्री बनकर बदला लेने वाला इंसान है वो. वो रा! वो रा! वो रा! तुट जाओ! अपे रोओ! दो पीकर, मांचा, पीकर. छोड़ो मांन नहीं! ऑलो, मुझे! जयां! जयां, मुझे! भीकर! मुझे! भीकरी बनकर! मुझे है! मुझे बनकरी नुच्छी. वहाँ तुम्हारा बेटा, फास्पिटल में, मैं माट डाला चाहता था क्योंकि मेरे बेटे की सिंदिगे लोगों ने परवाद कर दे जिस अमर मेरे बेटे की शादी हो जाने चाहिए थी उसकी डौकरी लग जाने थी उस अमर मेरा बेटा आस्पताल के चार दुवारी नकाया दे और वो सब इनकी वज़ा से इनकी वज़ा से हमें अपने के पर पस्तावा है तो बदला लेने के लिए इतने साल क्यों रुके हाँ पहले मुझे पता नहीं था कि मेरे बेटे के साथ क्या हुआ था कि पिछली भार थोड़ी से हालत उसके सुधरी तो उसने मुझे पता आया कि उसके साथ क्या हुआ था बस और पिर बदले की आग ने तुम्हें अंधा बना दिया निकल पड़े तुम खोन करने के लिए तो अपसोस तो तुम्हें अपने किये का होना चाहिए अपसोस तो तुम्हें अपने सोच का होना चाहिए कभी सोचा के तुम्हें पीछे इन दोनों का क्या होगा क्योंकि शायद तुम्हें तो भासी ही होगी भासी कर दो